भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेली गई पांच मैच की टी ट्वेंटी सीरीज दो दो की बराबरी पर खत्म हुई। सीरीज का पांचवा और आखिरी मुकाबला बारिश की वजह से रद्द हो गया। साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारतीय टीम के कई सीनियर प्लेयर्स को आराम दिया गया था। ऐसे में युवा कप्तान Rishabh Pant की कप्तानी में टीम की बागडोर युवा टीम पर थी। टीम मैनेजमेंट ने भी इस सीरीज में कई युवाओं का आजमाया, जिनमें कई खिलाड़ियों ने बेहतरीन प्रदर्शन किया, जबकि कई के प्रदर्शन पर सवाल है। सीरीज खत्म होने के बाद आईपीएल की चैंपियन टीम गुजरात टाइटंस के कोच Ashish Nehra और पूर्व भारतीय विकेटकीपर Parthiv Patel ने युवा बल्लेबाज Ishan Kishan के ढेरों रन के बावजूद उनके प्रदर्शन पर सवाल उठाए। Ishan Kishan साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज रहे। उन्होंने इस सीरीज में लगातार 150 के स्ट्राइक रेट से 206 रन बनाए, लेकिन फिर भी आशुपा और पार्थिव को इस प्रदर्शन में थोड़ी कमी नजर आई। Ashish Nehra की नजर में Ishan Kishan ने अच्छा इंटेंट दिखाया, लेकिन अब भी 23 साल के इस युवा बल्लेबाज में सुधार की बहुत गुंजाइश है। आशीष ने साथ ही यह भी कहा कि ईशान इस सीरीज में पूरी तरह से आत्मविश्वास से भरे हुए नजर नहीं आए। नेहरा ने क्रिकबज से बात करते हुए सारी बातचीत की। उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए आपको बताते हैं। नेहरा ने कहा, सीरीज में Ishan Kishan के नंबर्स अच्छे हैं, लेकिन नंबर्स हमेशा पूरी कहानी नहीं बताते। उन्होंने अच्छे स्ट्राइक रेट से रन्स भी बनाए, लेकिन उनके जैसे खिलाड़ी के लिए टी ट्वेंटी क्रिकेट में यह हमेशा करना आसान नहीं है। उन्होंने इस बातचीत में आगे भी बहुत कुछ कहा। नेहरा आगे कहते हैं, वो जो भी रन्स बनाए उनका असर पारी पर दिखना चाहिए। उन्होंने पहले मैच में छिहत्तर रन बनाए, लेकिन वो उतने सहज नहीं दिख रहे थे। वे अपनी शुरुआत को बड़े स्कोर में बदलना चाहेंगे। Ashish Nehra के अलावा Parthiv Patel ने भी Ishan Kishan पर अपनी बात रखी है। Parthiv Patel ने बताया कि Ishan Kishan कैसे Team India के लिए और बेहतर साबित हो सकते हैं। पार्थिव ने कहा, Ishan Kishan ने आईपीएल 2022 में 400 रन बनाए। इस सीरीज में, इस सीरीज में भी उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन उनकी बेखौफ बल्लेबाजी कहीं ना कहीं छुपी रही। हमने साउथ अफ्रीका के खिलाफ कुछ कुछ पारियों में ही वो देखा। उन्होंने आगे कहा, किसी भी खिलाड़ी के लिए आलोचना झेलने के बाद वापसी करना बेहद मुश्किल होता है। उन्होंने आज पहले ओवर में दो छक्के लगाए, जो कि दिखाता है कि वो आगे जा रहे हैं। वो भले ही सीरीज के सर्वाधिक स्कोरर हों, लेकिन उनमें अब भी सुधार की गुंजाइश दिखती है। Ishan Kishan के प्रदर्शन को लेकर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। बाउंस विकेट्स पर उनकी बल्लेबाजी तकनीक पर भी कई सवाल हैं, जबकि कई जानकारों का कहना है कि ऑस्ट्रेलिया में जाकर Ishan Kishan के लिए बहुत ज्यादा परेशानियां होंगी। ऑस्ट्रेलिया का जिक्र इसलिए क्योंकि इसी साल के आखिर में भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया में टी ट्वेंटी विश्व कप खेलना है। लेकिन Ishan Kishan ने जिस तरीके से साउथ अफ्रीकी तेज गेंदबाजी को खेला है, उसके बाद एक उम्मीद जरूर जगी है कि हो सकता है आने वाली सीरीज में विदेशों में Ishan Kishan और बेहतर बल्लेबाजी करें और भारतीय टीम के लिए ओपनिंग की समस्या को दूर करें।
अगर आपको क्रिकेट या बाकी खेलों से जुड़े ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल Lallantop SPORTS को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर हमने उसका लिंक डाल दिया गया है। साथ ही साथ आप लोग हमें फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर पर भी लाइक और फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर हम तमाम खेल से जुड़ी खबरों के इंस्टेंट अपडेट देते हैं। Lallantop SPORTS पर आपको सिर्फ खबरें ही नहीं मिलती, साथ ही साथ इंटरव्यूज, किस्से और कहानियां भी मिलते हैं। तो जल्द से जल्द Lallantop SPORTS को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।